Welcome to JM Kitchen. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए।
Hello friends, welcome to JM Kitchen. आज हम बनाएंगे इंदौरी पोहा। तो आइए हम पोहा बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप पोहा ले लिया है, उसे मैंने तीन से चार पानी से धोकर और दो मिनट के लिए पानी में छोड़ दिया था। फिर मैंने उसे छलनी से छान लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पोहा है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बनकर फूल चुका है। यहाँ पोहा हमने तीन से चार लोगों के लिए बनाया है। अब हम यहाँ पर हमारी सारे इंग्रेडिएंट्स देख लेंगे। इंदौरी पोहा बनाना है फ्रेंड्स, तो हमें बहुत सारी इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। तो मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो आइए हम देखते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटी चम्मच तड़के के लिए राई और जीरा, और यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ कड़ी पत्ते। यहाँ पर मैंने लिए एक छोटी हरी मिर्च जिसे मैंने लंबी लंबी कट कर कर ली है, और यहाँ पर मैंने लिए आधी छोटी चम्मच सौंफ। यहाँ पर मैंने ली है आधी छोटी चम्मच हल्दी। यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटी चम्मच चाट मसाला, और यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटी चम्मच पाव भाजी मसाला। आप यहाँ पर मैगी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है फ्रेश हरा धनिया जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है, और यहाँ पर मैंने लिया है साबुत धनिया जिसे हम तड़के के लिए यूज़ करेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है एक छोटी चम्मच चीनी, और यहाँ पर स्वाद के अनुसार हमने लिया है नमक, या आप बोल सकते हो तो एक छोटी चम्मच नमक। और यहाँ पर हमने लिया है एक मीडियम साइज़ के नींबू का रस। यहाँ हमने डेकोरेशन के लिए लिए है बाकी की चीज़ें। तो यहाँ पर मैंने ली है भुजिया सेव, यहाँ पर हमने ली है बूंदी। आप यहाँ पर मिर्चा चूड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ अनारदाने लिए हैं और एक मीडियम साइज़ का पैच लिया है जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है ग्रेट किया हुआ गाजर और ग्रेट की हुई बीट। तो आइए हम देरी ना करते हुए इंदौरी पोहा बनाना स्टार्ट करते हैं। इंदौरी पोहा बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक गंज में पानी लिया है। पानी यहाँ आधा लीटर करीब है। इसे हम एक तरफ गैस में बॉईल होने के लिए रख देंगे। अब हम आते हैं हमारी नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पर हमने जो सोक किया हुआ पोहा है उसे लिया है। अब हम इसमें मिला देंगे जो हमने चीनी ली थी। यहाँ पर मैंने एक छोटी चम्मच चीनी ली है और यहाँ पर मैंने लिया है नींबू का रस। दोनों को हम अच्छी तरह पोहा में मिला देंगे। हम यहाँ पर इसे पहले इसलिए मिलाते हैं कि चीनी और नींबू का रस अच्छी तरह पोहा में एब्जॉर्ब हो जाए। इससे जब पोहा बनता है तो बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा टेस्ट आता है, इसलिए हम इस प्रोसेस को पहले करते हैं।
सो, यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरह मिलाकर रेडी कर लिया है। अब हम इसे रख देंगे साइड में और अब हम चलेंगे हमारी नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई को हम गर्म होने देंगे और अब इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच ऑयल। अब यहाँ पर हम ऑयल को अच्छी तरह गर्म होने देंगे। यहाँ पर हमारा जो ऑयल है वो अच्छी तरह गर्म हो चुका है। अब हम इसमें तड़के के लिए डाल देंगे सौंफ, राई और जीरा। गैस का फ्लेम हम यहाँ पर हाई करेंगे और अब हम डालेंगे साबुत धनिया, हरी मिर्ची के टुकड़े, कड़ी पत्ता। अब हम सभी सामान को अच्छी तरह सेक लेंगे। हमने सभी सामान को अच्छी तरह सेक लिया है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। अब हम यहाँ पर डालेंगे जो हमने पोहा रेडी कर कर रखा था वो, और सभी सामान को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमारा जो पोहा है वो अच्छी तरह मिक्स हो गया है और आप देख सकते हैं पोहे में बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो यहाँ पर हमने स्वाद के अनुसार नमक लिया है, या फिर एक छोटी चम्मच भी आप बोल सकते हैं। अब हम इसे अच्छी तरह एक बार फिर मिक्स चला लेंगे ताकि हमारा नमक जो है वो पोहे में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। यहाँ पर मैंने नमक को पोहे में अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब हम चलेंगे हमारी नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, जो कि इंदौरी पोहे की मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है। सो फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे हमारी नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो जो पानी हमने बॉईल होने को रखा था अब हम उसका यूज़ करेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर हमारा जो पानी है वो अच्छी तरह बॉईल हो गया है या नहीं। यहाँ पर हमारा जो पानी है वो अच्छी तरह बॉईल हो चुका है। अब हमने जो पोहा रेडी करके रखा है उसे हम इसके ऊपर इस तरह रख देंगे। फ्रेंड्स, हम इंदौरी पोहा बना रहे हैं तो इंदौरी पोहा जो है वो स्टीम करके बनाया जाता है, इसीलिए हमने यहाँ पर गंज में पानी को बॉईल होने के लिए रखा था। अब हम इस कढ़ाई को इसी गंज पे 10 मिनट के लिए इसी तरह रखेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो इंदौरी पोहा है वो बहुत अच्छी तरह स्टीम हो जाएगा, जिससे वो बहुत सॉफ्ट बनेगा। तो मैं यहाँ पर इसे कवर लगाकर 10 मिनट के लिए रख देती हूँ। यहाँ पर मैं आपको एक बार बता देती हूँ हमने कैसी प्रोसेस की है। देखिए, मैंने यहाँ पर गंज लिए है, गंज के ऊपर कढ़ाई रखी है। इसी तरह आपको भी पोहे को स्टीम करना है। यहाँ पर हमें 10 मिनट हो गए हैं। अब हम पोहे को चेक कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर कवर निकाल लिया है और आप देख सकते हैं हमारे पोहे बहुत अच्छी तरह स्टीम हो चुके हैं। देखिए, इसमें से स्टीम भी बाहर आ रही है, मीन्स वेपर्स भी बाहर निकल रही है और पोहा दिखने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन गया है। देखिए, मैं आपको एक बार पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है पोहा। तो यहाँ पर हमारा पोहा जो है वो बनकर रेडी है। अब हम इसे ऊपर से गार्निश कर लेंगे इंदौरी पोहा बनाने के लिए। तो आइए मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। हम यहाँ पर प्लेटिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक सर्विंग प्लेट ली है। अब हम इसमें पोहा डाल देंगे। अब यहाँ पर हम सारे मसाले डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर डाला है चाट मसाला। पहले हमने यहाँ पर चाट मसाला डाला है। अब हम यहाँ डालेंगे पाव भाजी मसाला। आप यहाँ पर मैगी मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, घिसी हुई गाजर, बीटरूट। बीटरूट को भी हमने यहाँ पर घिस लिया था। अब यहाँ पर हम डालेंगे बूंदी। बूंदी ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप डालिए, नहीं तो आप यहाँ पर मिक्सचर चूड़ा का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम डालेंगे सेव भुजिया। अब हम डालेंगे अनारदाना, थोड़ा सा हरा धनिया। अब हम यहाँ पर लास्ट में डाल देंगे नींबू। यहाँ पर हम हल्का सा नींबू निचोड़ लेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा गर्मा गर्म इंदौरी पोहा बनकर तैयार है। आप भी ज़रूर इसे ट्राई कीजिए और सर्व कीजिए। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आपके अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you.